सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली realme x7 max के अंदर Realme UI 3.0 का c.14 का New Update जो है रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है और इस अपडेट को काफ़ी सारे यूजर ने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट भी कर लिए हैं और मैं भी इस अपडेट को तीन से चार दिनों से यूज कर रहा हूं और इस अपडेट का जो टेस्टिंग है काफ़ी अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुका है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, साथ ही इसका अंतुतु स्कोर कितना देखने को मिलता है और क्या-क्या बग्स फिक्स हुए हैं, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर बग्स और फीचर्स के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप इसके अबाउट डिवाइस चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और realme x7 max का मॉडल नंबर RMX3031 देखने को मिलता है। एंड गाइस, बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको c.14 का New Update देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है किसी किसी यूजर को वन जी बी के आसपास मिलता है, किसी यूजर को फोर जी बी के आसपास का ये अपडेट देखने को मिलता है और किसी किसी यूजर को सात सौ इक्यासी एम बी का मिलता है और यहाँ पर मेरे को सात सौ पैंतालीस एम बी का मिला है। और ये आपको Realme UI 3.0 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके सिक्योरिटी पेज की, तो यहाँ पर इस अपडेट के बाद फिफ्थ अगस्त 2022 के साथ latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। साथ ही जो ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग है उसको भी इम्प्रूव करके बेटर कर दिया है। किसी किसी यूजर को काफी ज्यादा लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों क्लॉक प्लगिंग या फिर क्लॉक विजिट्स वगैरह को यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके और भी बेटर कर दिया है, जिससे कि आप अपने डिस्प्ले में प्लगइन करते हैं या डिस्प्ले में शो करते हैं तो उस टाइम पर आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है।
साथ ही दोस्तों एप्लीकेशन के अंदर ही यहाँ पर गूगल सर्च को ऐड कर दिया है। डेस्कटॉप के अंदर अगर आप कोई सा भी ऐप्स वगैरह को या फीचर्स को सर्च करते हैं तो उसको आप गूगल सर्च के थ्रू भी आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी नाम वगैरह सर्च करते हैं उसको आप गूगल सर्च में भी सर्च कर सकते हैं। तो इस फीचर्स को यहाँ पर प्रॉपरली ऐड कर दिया है, जिसके थ्रू आप कोई से भी फीचर्स या फंक्शन वगैरह को या किसी भी चीज को आप गूगल सर्च में सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंजेस की, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप ऐप ड्रावर में जाते हैं तो यहाँ पर एक हॉट ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके लिए काफी यूजर परेशान रहते थे कि इसे कैसे डिसेबल करे या इसको अनइंस्टॉल कैसे करे करके। लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद फाइनली इस ऐप्स को आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जैसे ही इस ऐप्स को टैप करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ये ऐप्स जो है प्रॉपरली अनइंस्टॉल देखने को मिल जाएगा। ये ऑप्शन पहले नहीं दिखाई देता था और ना ही ये अनइंस्टॉल होता था, लेकिन इस अपडेट के बाद आप इसे फाइनली अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए बग्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, बैटरी के सेक्शन में, एडवांस सेटिंग के अंदर ऐप क्विक फ्रीज का। यहाँ पर दोस्तों जो ऐप क्विक फ्रीज है वो ओपन ही नहीं हो रहा है। अगर आप टैप करते हैं या क्लिक करते हैं तो वो उस टैप का या क्लिक का कुछ भी रिस्पांस नहीं देता है। आप देख सकते हैं मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ, टैप कर रहा हूँ, तो ये आपको कोई भी रिस्पांस नहीं दे रहा है। उसी के साथ अगर आप सेटिंग के अंदर ऐप्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऑटो लॉन्च का ऑप्शन देखने को मिलता है। उसको भी यहाँ पर क्लिक करने पर यहाँ पर कोई भी रिस्पांस नहीं दे रहा है। तो ये एक बग्स है जो इस अपडेट के बाद देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले बग्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों स्क्रीन फ्लिकरिंग का। यहाँ पर दोस्तों अगर आपके डिवाइस का ब्राइटनेस जो है स्क्रीन ऑफ होने के लिए लो होता है, डिम होता है, तो उस टाइम पर आपको फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता है, आपको बीच में लाइनिंग देखने को मिलता है। आप यहाँ पर बारीकी से देखेंगे तो आपको यहाँ पर फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जब ब्राइटनेस लो होता है, डिम होता है स्क्रीन ऑफ होने के लिए, तो आपको कुछ इस टाइप से फ्लिकरिंग इशू देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए न्यू फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, प्राइवेसी सेक्शन के अंदर, प्राइवेसी डैशबोर्ड में।
यहाँ पर दोस्तों एक छोटा सा फीचर्स जो है ऐड कर दिया है, जो कि है रिफ्रेश का। यहाँ पर देखेंगे आपको ऊपर के साइड में एक राउंडेड एरो देखने को मिल रहा है, जो कि रिफ्रेश का ऑप्शन है। ये फीचर्स दोस्तों पहले देखने को नहीं मिलता था, जिसे इस अपडेट के साथ ऐड कर दिया है। हालांकि दोस्तों ये छोटा सा फीचर्स है जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे तो आपका जो प्राइवेसी डैशबोर्ड का पेज है वो रिफ्रेश हो जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, तो यहाँ पर सबसे बड़ा फीचर्स जो है वो सॉफ्टवेयर अपडेट इंटरफेस का है। हालांकि दोस्तों ये फीचर्स सभी Realme UI 3.0 वाले डिवाइसेस में ऐड कर दिए हैं, लेकिन ये काफी बड़ा चेंजेस या न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है। और ये इंटरफेस दोस्तों Realme UI 4.0 का इंटरफेस है, जिसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों वीडियो स्ट्रीमिंग में। यहाँ पर दोस्तों अगर आप ऑनलाइन वीडियो वगैरह प्ले करते हैं, देखते हैं, तो आपको यहाँ पर HDR का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर HDR का फुल सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो इस फीचर्स को भी इस अपडेट के साथ ऐड कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों वॉलपेपर के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको क्रूशियल वॉलपेपर का न्यू ऑप्शन देखने को मिलता है। ये दोस्तों लॉक स्क्रीन मैगजीन या ग्लेंस फॉर रियलमी का अपडेटेड वर्जन है, जिसको आप उसी टाइप से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप ऐड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन में अपने एल्बम से करना है या फिर इसी सिस्टम ऐप्स से, उसको आप यहाँ से ऐड करके क्रूशियल वॉलपेपर को आप इजीली यूज कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको केवल क्रूशियल वॉलपेपर शो करना है या रिकमेंडेशन वाले ऑप्शन भी शो करना है, उसको भी आप यहाँ से चूज कर सकते हैं और अप्लाई करके यूज कर सकते हैं। तो ये फीचर्स भी देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इस अपडेट के बाद जो बैटरी परफॉर्मेंस है उसमें काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर इस अपडेट के बाद बहुत ही फास्ट बैटरी ड्रेनिंग देखने को मिल रहा है, लेकिन दोस्तों जो चार्जिंग स्पीड है वो यहाँ पर सही देखने को मिलता है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो चार्जिंग स्पीड जो है आपको सही देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो उस टाइम पर आपको थोड़ा सा हीटिंग इशू भी देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिलता है। पहले दोस्तों आपको गेम में lagging issue, frame drop issue, jitter issue देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको और भी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको हीटिंग इशू भी देखने को मिल जाता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके अंतुतु स्कोर की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। मैंने इस अपडेट से पहले I mean C.14 के अपडेट से पहले इसका प्रैक्टिकली अंतुतु स्कोर चेक किया था, जहां पर आपको सेवन लाख टेन थाउजेंड के आसपास देखने को मिलता है। साथ ही इसका CPU, GPU, memory, UX का स्कोर भी आप देख सकते हैं, आपको काफी ज्यादा स्कोर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों C.14 के अपडेट के बाद मैंने इसका फिर से प्रैक्टिकली टेस्ट किया है, जहां पर इसके अंतुतु स्कोर की बात करें तो सिक्स लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास देखने को मिलता है। साथ ही इसका CPU, GPU, memory, UX का स्कोर भी आप देख सकते हैं, आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, जो कि पहले से काफी कम देखने को मिलता है, पहले से यहाँ पर डाउन देखने को मिलता है। और यहाँ पर दोस्तों मेरा जो डिवाइस है eight G B one twenty eight G B का है। हो सकता है दोस्तों आपको अलग-अलग अंतुतु स्कोर देखने को मिले, क्योंकि दोस्तों वो वेरिएंट के हिसाब से अलग-अलग देखने को मिलता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और मिला है तो कौन-कौन से बग्स देखने को मिलता है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।